Hello everyone, welcome to Priyanka Net Classes. So basically आज के इस lecture में हम लोग net के paper-2 commerce and management की businesseconomics की यूनिट को कंटिन्यू करने वाले हैं। Businesseconomics का ये lecture नंबर 16 है। अगर आप में से किसी ने फर्स्ट 15 लेक्चर्स को मिस किया है तो economics की जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाइए वहाँ से जाके ज़रूर चेकआउट कीजिए। बहुत ही सिंपल वे में बहुत ही अच्छे से मैंने बहुत सारे टॉपिक्स ऑलरेडी कवर किए हुए हैं। कमिंग टू आज का हमारा सिक्सटीन्थ lecture जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इस टॉपिक से Elasticity of Demand जो आज मैं डिस्कस करने वाली हूँ इससे कई बार पेपर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, स्पेशली इसके जो टाइप्स हैं उससे कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो टाइप्स कराने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप अच्छे से समझ लें कि Elasticity of Demand होता क्या है। एक बार आपको वो समझ में आ जाएगा, टाइप समझना और ईजी हो जाता है। ठीक है, तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, lecture बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। But before going on that मैं बता दूं, मेरा नाम priyankanathani है। मैंने अपना NET and JRF qualify किया हुआ है commerce सब्जेक्ट से अपने पहले ही अटेम्प्ट में 99.55 percentile के साथ। साथ ही साथ मैंने अपना netinmanagement भी क्वालिफाई किया हुआ है अपने पहले ही अटेम्प्ट में। साथ ही साथ मैंने महाराष्ट्र SET को भी क्वालिफाई किया हुआ है commerce सब्जेक्ट से अपने पहले ही अटेम्प्ट में। So this was my brief background. Coming to जो स्टूडेंट्स मेरे साथ Telegram Channel पे नहीं जुड़े हुए हैं उनके लिए मैं बता दूं कि आप प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में जाइए एंड डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। आप जाइए एंड वहाँ से जाके Telegram Channel को ज़रूर ज्वाइन कीजिए, सो that paper से रिलेटेड, एग्जाम से रिलेटेड या इवन लेक्चर्स से भी रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशंस, कोई भी अपडेट्स आती है तो सबसे पहले वो टेलीग्राम पे ही मैं डालती हूँ, तो आप वहाँ से उसका बेनिफिट ले सकते हैं। जो स्टूडेंट्स पेपर 1 के हैं उनके लिए मैं बता दूं, teaching aptitude, logical reasoning, people development and environment और इंडियन लॉजिक, ये चारों ही यूनिट्स मेरे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल भी हैं और बहुत अच्छे से कवर्ड भी हैं पूरी की पूरी। तो जाके इन चारों की ही प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूँ, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाइए एंड वहाँ से जाके ज़रूर चेकआउट कीजिए एंड कवर कीजिए। एंड जो स्टूडेंट्स paper-2 commerce and management के हैं उनके लिए मैं बता दूं, businesseconomics, accounting, income tax, ये सारी ही यूनिट्स मेरे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल हैं। आप इनकी भी प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाइए वहाँ से इनको ज़रूर चेकआउट कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले पहले तो देखते हैं Elasticity of Demand का मीनिंग क्या है। Elasticity of Demand समझने से पहले मैं चाहती हूँ आप लोग समझे इलास्टिसिटी क्या होती है। इलास्टिसिटी जो वर्ड है कहीं ना कहीं आपको इलास्टिक वर्ड की याद दिला रहा होगा, करेक्ट। इलास्टिक जो होती है जो नॉर्मली रबर बैंड में यूज़ की जाती है, करेक्ट। तो वो क्या है, वो इलास्टिक कैसी होती है, आप जितना उसको जैसे खींचते हो वो वैसे बड़ी या छोटी होती रहती है, करेक्ट। यानी जैसे जितना आप खींचते हो उतना वो बड़ी छोटी होती रहती है, करेक्ट। वैसे ही इलास्टिसिटी भी क्या होती है? Elasticity is responsiveness of one variable to a change in another variable. जब एक वेरिएबल के चेंज होने के वजह से दूसरा वेरिएबल चेंज हो जाता है, ये दोनों आपस में जब एक वेरिएबल में चेंज होने के वजह से दूसरे वेरिएबल में चेंज देखने को मिलता है, उसे ही हम क्या बोलते हैं? उसे ही हम इलास्टिसिटी कहते हैं। ठीक है, या सिंपल इंग्लिश में बोलूँ तो रिस्पॉन्सिवनेस। जब आप एक वेरिएबल में चेंज होने के वजह से दूसरा वेरिएबल रिस्पॉन्ड करता है, उसे हम कहते हैं इलास्टिसिटी। ठीक है, I hope सबको इलास्टिसिटी क्या है उसका बेसिक मीनिंग क्लियर है। कमिंग टू अब इलास्टिसिटी तो समझ में आ गया, बट Elasticity of Demand क्या होता है फिर? Elasticity of Demand क्या है? ये डिग्री है रिस्पॉन्सिवनेस की of quantity demanded to a change in its price और any other factor. Elasticity of Demand क्या बोलता है? किस डिग्री में रिस्पॉन्स हो रहा है, यानी कितना कम कितना ज़्यादा रिस्पॉन्स हो रहा है, किसका? क्वांटिटी डिमांडेड का। आपकी क्वांटिटी डिमांडेड कितनी बढ़ रही है, कितनी घट रही है, depending upon the change in price या तो और कोई फैक्टर। मे बी प्राइस में चेंज होने की वजह से आपकी demand बढ़ती है कि घटती है, या मे बी सपोज इनकम के बढ़ने या घटने की वजह से आपकी demand बढ़ रही है कि घट रही है, तो वो कोई भी फैक्टर हो, प्राइस भी हो सकता है या और भी कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं जो हमने सारे के सारे डिटर्मिनेंट्स ऑफ demand वाले lecture में डिस्कस किए थे, करेक्ट। तो जब भी प्राइस में चेंज होता है या किसी और फैक्टर में भी चेंज होता है और उसके वजह से आपकी क्वांटिटी डिमांडेड में क्या हो जाता है, रिस्पॉन्स देखने को मिलता है, उसे ही हम क्या कहते हैं, Elasticity of Demand. ठीक है, I hope सबको Elasticity of Demand का जो बेसिक मीनिंग है वो क्लियर है। इसी को अगर मैं और सिंपल लैंग्वेज में बोलना चाहूँ तो Elasticity of Demand क्या है? It is a ratio of percentage change in quantity demanded of a commodity to a percentage change in price और एनी अदर फैक्टर। जब भी आप क्या करोगे, रेशियो करोगे, रेशियो करोगे यानी आप अपॉन में लेके आओगे, ऊपर क्या होगा आपका, percentage change in quantity demanded upon percentage change in price. तो जब आप ऐसे कुछ इक्वेशन बना लेते हो और उसका जब आंसर निकाल लेते हो तो उससे, उससे आपको क्या पता चलता है, उससे आपको डिग्री पता चलती है कि 10% है, 20% है, 30% है, कितना परसेंटेज चेंज आया, कितना रिस्पॉन्स देखने को मिला, कितने डिग्री का रिस्पॉन्स मुझे देखने को मिला मेरी demand में, तो उसे ही हम क्या कहते हैं, Elasticity of Demand. I hope सबको फर्स्ट थ्री पॉइंट्स एकदम बेसिक सी हैं, बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब इसका देखते हैं डेफिनेशन। Elasticity of Demand का जो डेफिनेशन है ना, वो किसने दिया था? प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल ने। अब इन्होंने ये डेफिनेशन क्यों दिया था और मैं इन्हीं का डेफिनेशन क्यों लेके आई हूँ, उसका बहुत बड़ा रीज़न है। क्यों? क्योंकि आप लोगों को मैंने लॉ ऑफ demand दो लेक्चर्स में इससे पहले डिस्कस किया हुआ है, करेक्ट। तब मैंने आपको बताया था लॉ ऑफ demand भी किसने दिया था, अल्फ्रेड मार्शल ने दिया था, करेक्ट। अब law of demand Alfred Marshall ने दिया था और Elasticity of Demand का भी कंसेप्ट अल्फ्रेड मार्शल ने ही दिया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब लॉ ऑफ demand उन्होंने कंसेप्ट दिया, लॉ ऑफ demand बताया, तब उन्होंने क्या बोला था कि ठीक है, प-, क्या होता है कि प्राइस में बढ़ने या घटने की वजह से आपकी demand बढ़ती या घटती है, करेक्ट। ये हमें लॉ ऑफ demand में समझाया गया था। बट जो कमी थी, जो खा-, खामी थी लॉ ऑफ demand में, वो ये थी कि कितना बढ़ता है कितना घटता है, उसके वजह से आपकी demand कितनी बढ़ेगी कितनी घटेगी, वो जो डिग्री है रिस्पॉन्स की, वो लॉ ऑफ demand नहीं बताया पा रहा था। और उसी कमी को पूरा करने के लिए अल्फ्रेड मार्शल ने क्या निकाला था, अल्फ्रेड मार्शल ने Elasticity of Demand का कंसेप्ट दिया था। अब इनकी डेफिनेशन क्या बोलती है एक बार उसको भी देख लेते हैं। According to professor Alfred Marshall, elasticity of demand is great और small account according to the amount demanded, which rises much or little for a given fall in price, and quantity demanded falls much or little for a given rise in price. Simply क्या बोल रहा है, Elasticity of Demand क्या है, जब demand क्या होती है, बढ़ती है प्राइस घटने के वजह से, या तो demand घट जाती है प्राइस बढ़ने की वजह से। सिंपली क्या बोल रहा है आपका, क्या होगा, अगर प्राइस कम होगा तो demand ज़्यादा हो जाएगी, अगर प्राइस ज़्यादा हो जाएगी तो demand घट जाएगी। अब वो कितनी बढ़ेगी कितनी घटेगी, मच होगा कि लिटिल होगा, ग्रेट होगा कि स्मॉल होगा, वही तो हमें कौन बताएगा, वो डिग्री कितनी है, वो परसेंटेज कितना है, वही हमें कौन बताता है, वही हमें Elasticity of Demand बताता है। ठीक है, I hope सबको ये इलास्टिसिटी, Elasticity of Demand का जो डेफिनेशन है वो भी क्लियर है। कमिंग टू एक लास्ट एंड फाइनल चीज़ जो क्या है, typesofelasticityofdemand. अब बेसिकली तीन टाइप की Elasticity of Demand होती है। सबसे पहले पहले होती है प्राइस इलास्टिसिटी, यानी प्राइस के वजह से भी demand में फ़र्क पड़ता है। सेकेंड है इनकम इलास्टिसिटी एंड थर्ड है क्रॉस इलास्टिसिटी। अब ये तीनों क्या हैं और ये तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि जैसे मैंने lecture के स्टार्टिंग में बोला था, इन तीनों टाइप्स से बहुत बार आपके paper-2 Commerce में, management में बहुत बार क्वेश्चंस बने हैं। हर बार पेपर में आपको एक से दो क्वेश्चन यहाँ से टाइप से ही मिल जाता है। तो ये टाइप्स क्या हैं, इनकी एक एक करके मैं एक एक वीडियो लेके आऊँगी, पूरा एक प्राइस इलास्टिसिटी के ऊपर वीडियो, पूरा एक इनकम इलास्टिसिटी के ऊपर वीडियो, और इनके अंदर भी प्राइस इलास्टिसिटी के अंदर भी कुछ टाइप्स हैं, इनकम इलास्टिसिटी के, अ, कुछ चीज़ें हैं, देन क्रॉस इलास्टिसिटी में भी कुछ चीज़ें हैं। तो मैं इनके ऊपर एक एक वीडियो लेके आऊँगी आगे आने वाले लेक्चर्स में, एंड उसमें हम लोग डिटेल में इनको कवर करेंगे। टाइम बिंग के लिए सिर्फ आप ये याद रख सकते हैं, अगर टाइप्स बोलता है Elasticity of Demand के, तो वो कितने टाइप्स है, तीन, price elasticity, income elasticity and cross elasticity. ये तीनों क्या हैं इसको हम डिटेल में आगे आने वाले नेक्स्ट तीन लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। सो बने रहिएगा। सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, बिकॉज ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। एंड सब्सक्राइब कीजिए अगर आप न्यू हैं तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care.